छोटे बच्चे हमेशा शरारत करते दिखते हैं। उनका नटखट अंदाज देख कभी हंसी आती है तो कभी गुस्सा। बिना किसी tension के वो दिन रात खेल मस्ती में लगे रहते हैं। लेकिन आज हम जिन doctor की कहानी आपको बताने वाले हैं वो बहुत अलग हैं। उनके पिता ने तभी उन्हें doctor बनाने का फैसला ले लिया था जब वो बहुत छोटे थे। doctor ने अपने पिता का सपना पूरा भी किया। अब वो किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में काम करते हैं।
तो मेडिकल फील्ड कंटिन्यूअस पढ़ाई और कांस्टेंट एफर्ट की फील्ड है। इसमें वही लोग आए जिनमें जज्बा है कि हम लगातार मेहनत और पढ़ाई कर सकते हैं।
doctor सुमित हरदोई के एक छोटे से कस्बे में रहते थे। आसपास कोई अच्छा स्कूल नहीं था। इसी को देखते हुए उन्हें पांचवी क्लास में परिवार से दूर जाना पड़ा। कानपुर के स्कूल से उन्होंने पढ़ाई की। इसके बाद उन्होंने सी पी एम टी का पेपर दिया और सिलेक्शन भी हो गया। उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर आज तक doctor Sumit King George Medical University में सेवाएं दे रहे हैं।
मैंने एम बी बी एस लखनऊ से किया, लखनऊ से ही मैंने एम बी बी एस भी किया और एम डी भी किया।
सर, कौन सी यूनिवर्सिटी?
ये तब तो लखनऊ में लखनऊ यूनिवर्सिटी से एसोसिएटेड था ये जब मेरा एडमिशन हुआ, लेकिन जब मैं पास आउट हुआ तब तक मुख्यमंत्री जी ने इसको छत्रपति साहू जी महाराज मेडिकल यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर दिया था। तो मेरा एडमिशन लखनऊ यूनिवर्सिटी में हुआ, लेकिन पास आउट हम KGMU जो अभी यूनिवर्सिटी है उससे हुए।
उनका यहाँ तक का सफ़र बिल्कुल भी आसान नहीं रहा। doctor ने लगभग बारह साल की पढ़ाई की। दिन रात की मेहनत करने के बाद वो अपने पापा का सपना पूरा कर पाए। इस दौरान उन्होंने कई चुनौतियों का सामना किया। इसके बारे में वो कहते हैं,
मेडिकल फील्ड जो है ये कांस्टेंट एफर्ट की चीज़ है। जब आपने इंटर पास किया तो आप सोचते हैं हमने सी पी एम टी की तैयारी की और हम सेलेक्ट हो गए, हम बहुत बड़ी जगह आ गए, मैं के जी एम सी में सेलेक्ट हो गया तो आ गए। तो वो जर्नी तो जब आप सेलेक्ट होते हैं वहाँ से शुरू होती है। जिस दिन आप एम बी बी एस में एडमिशन लेते हैं तो आप पीछे नहीं जा सकते, अब आप फैमिली बिजनेस करने नहीं जा सकते। अब आप इस फील्ड में आए तो आपको इसी फील्ड में अपने को आगे बढ़ना है। तो एम बी बी एस में पूरे पाँच साढ़े पाँच साल अच्छी मेहनत करेंगे, कॉन्स्टेंटली तैयारी अच्छे से करेंगे, तब आपको एम डी में प्रवेश मिलेगा, एडमिशन मिलेगा। एम डी में आप अच्छे से काम करेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे, तब आप डी एम में सेलेक्ट होंगे।
एक doctor मरीजों के दुखों को दूर करने के लिए दिन रात एक करता है। doctor सुमित भी बताते हैं कि उनके सामने हर एक दिन नया चैलेंज आता है। कुछ केस बहुत क्रिटिकल होते हैं, पर वो हमेशा उसी हिम्मत के साथ लोगों की मदद करते हैं।
हम लोग को तो प्रतिदिन ही कोई ना कोई <laughs> चुनौतीपूर्ण केस मिलता है, जैसे खून की उल्टी वाले केस आ गए या पीलिया हो गया cancer में पेशेंट बहुत इन्फेक्शन में। तो हमारे लोग का तो हर दिन एक चैलेंजिंग केसेस का दिन है। कोई केस हमारे लिए ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केस हो, प्रतिदिन हम लोग को चैलेंजिंग केस एक दो एक दो मिलते रहते हैं, जिसमें अगर हम लोग इंटरवीन ना करें तो मरीज़ की जान भी जा सकती है।
बता दें कि Gastro Department में पेट और लीवर से जुड़ी बीमारियों का इलाज किया जाता है। इसमें खून की उल्टी, पेट में पानी भरना, jaundice होना, gas बनना और cancer जैसी बीमारियां शामिल हैं। पर doctor का मानना है कि बीमारियों के नाम से युवाओं को इस फील्ड से घबराना नहीं चाहिए।
कुछ लोगों को लगता है कि नहीं, डॉक्टरी फील्ड अच्छी नहीं है। मुझे तो लगता है कि ये ऐसी फील्ड है जिसमें आप सेवा भी कर सकते हैं, नाम भी कमा सकते हैं, पैसा भी कमा सकते हैं। ईमानदारी पूर्वक अगर काम करें तो आपके सब लक्ष्य पूरे हो सकते हैं इस फील्ड में।
तो ये थी doctor सुमित की कहानी। पांचवी क्लास से ही परिवार से दूर रहकर उन्होंने अपने पिता का सपना पूरा किया। उनकी जर्नी सचमुच बहुत इंस्पायरिंग है। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट।